नमस्कार वन इंडिया हिंदी में आपका स्वागत है देश के सुरक्षा और विकास के लिए भारत ने एक और मिसाल कायम करती है मनाली से लेह के बीच 10,000 फीट की उचाई परिस्तेत दुनिया की सबसे लंबी रोड टनल बनकर तयार हो गई है ये टनल करीब 8,8 किलो मीटर लंबी है साथी 10 मीटर चौड़ी है इसे बनाने में करीब 10 साल लग गए लेकिन अब इसे लद्दाक साल भर पूरी तरह से जुड़ा रहेगा साथी इसकी वजह से मनाली से लेह के बीच करीब 46 किलो मीटर की दूरी कम हो गई है इसका नाम है अटल रुहतांग टनल इसका नाम पूर प्रधान मंत्री भारत रत्न अटल बिहारी वाजपाई के नाम पर रखा गया है इस टनल के बन जाने से अब मनाली घाटी से लहौल और इस्पिती घाटी तक की यात्रा बहुत असान हो गई है इस यात्रा में अभी तक आम तोर पर पांच घंटे से ज्यादा समय लगता था अब महज दस मिनट में पूरी हो जाएगी अटल रुहतांग सुरंग लेह और लद्दाक के आगे के शेत्रों के लिए सभी मौसम में कनेक्टिविटी प्रदान करेगी जो देश के बाकी हिस्सों से बर्फ के कारण लगभग छे महीने तक कटे रहते हैं ये सैन्य द्रिस्टिकोंड से बेहद महत्पून है इसके बनने से सबसे ज्यादा फाइदा लद्दाक में तैनात भारतिये फौजियों को मिलेगा क्योंकि इसके चलते सर्दियों में भी हतियार और रसत की आपूर्ती असानी से हो सकेगी अब सिर्फ जोजिला पास ही नहीं बलकि इस मार्ग से भी फौजियों तक समान की सप्लाई हो सकेगी टाइमस ओफ इंडिया के खबर के मताबिक नाली लेह रोड पर चार और टनल प्रस्तावित हैं फिलहाल ये टनल बन कर पूरी हो चुकी है ऐसा माना जा रहा है कि सितंबर के अंत में प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी इसका उदगाटन करेंगे ये टनल सिर्फ मनाली को लेह से नहीं जोड़ेगी बलकि हिमाचल प्रदेश के लाहौल इस्पिती में भी यातयात को आसान कर देगी ये कुलू जिले के मनाली से लाहौल इस्पिती जिले को भी जोड़ेगी इसे टनल के अंदर कोई भी वहान अधिकतम 80 किलो मीटर प्रती घंटा की रफतार से चल सकेगा इसे बनाने की शुरवात 28 जून 2010 को हुई थी इसे BRO ने बनाया है ये सुरंग घोड़े के नाल के अकार में बनाई गई है इसे बनाने में BRO के इंजीनियरों और करमचारियों को काफी मशक्कत करनी पड़ी क्यूंकि सर्दियों में यहां काम करना बेहद मुश्किल हो जाता था यहां पर तापमान माइनस 30 डिगरी तक चला जाता था इस टनल को बनाने के दौरान आठ लाक क्यूबिक मीटर पत्थर और मिट्टी निकाली गई गर्मियों में यहां पर पांच मीटर प्रती दिन खुदाई होती थी लेकिन सर्दियों में यह घटकर आधा मीटर हो जाती थी इस खबर में फिलहाल इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिया बने रहे है वन इंडिया हिंदी के साथ